हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट कर लेना। उसी के साथ साथ FREE Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पे भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सेलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको ऊपर आई बटन पे या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें तो आज के दिन का पहला वीडियो जरूर देख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो चलो दोस्तों फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर का फेवरेट स्टॉक IRCTC के बारे में। यस, IRCTC के बारे में अगर मैं बात करूँ तो ऑब्वियसली यहाँ पे आप लोगों को पता है कि जब भी किसी भी कंपनी के नंबर्स हो जाते हैं उसके बाद कई दिनों के बाद हम लोग को क्या देखने को मिल जाता है, यस मैनेजमेंट से रिलेटेड अगर हम लोग बात करें तो कुछ सवाल जवाब यहाँ पे किया जाता है। सो आज के दिन की बात करें तो वापस यहाँ पे मैनेजमेंट के साथ यहाँ पे नंबर्स के प्रति कुछ सवाल जवाब यहाँ पे हुए हैं। एंड अगर हम लोग बात करें आगे क्या हो सकता है, इससे रिलेटेड भी कुछ पॉइंट्स यहाँ पे IRCTC के मैनेजमेंट ने यहाँ पे सभी लोगों के सामने यहाँ पे रखे। अगर आप चाहो तो वो इंटरव्यू शायद से आप लोगों को किसी भी न्यूज़ चैनल के ऊपर भी देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, आप चाहो तो वहाँ पे भी जाके वो चीज़ों को कवर कर सकते हो। पर जितनी इंपॉर्टेंट बातें हैं वो इस वीडियो में मैं यहाँ पे कवर करने वाला हूँ, तो यहाँ पे पूरा इंटरव्यू देखने की जरूरत आप लोगों को नहीं पड़ेगी। ऑब्वियसली वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं एक डिस्क्लेमर भी देना चाहूँगा। यस, IRCTC मेरे पोर्टफोलियो में भी है, बहुत पुराने समय से है। जैसे मैंने कहा कि जो बोनस प्लेट भी हम लोग को देखने को मिला था वो भी मैंने एंजॉय यहाँ पे किया है। ये मैं इसलिए डिस्क्लेमर दे रहा हूँ कि अगर आपको लगे कि कोई बायस चीज़ें हो रही है तो आप चीज़ें को स्ट्रेट अवे इग्नोर कर सकते हो। ठीक है। सो IRCTC की अगर हम लोग बात करें, जैसे कि हम लोगों ने नंबर्स देख लिया, नंबर्स की अगर मैं बात करूँ, मुझे पर्सनली नंबर्स बहुत अच्छे लगे। क्वार्टरली, ईयरली बहुत ही शानदार जंप था। एंड सबसे मेन कौन सा अच्छा पॉइंट था, यस, कैटरिंग बिजनेस में सॉलिड कमबैक देखने को यहाँ पे मिला है। एंड जिस तरीके से कमबैक देखने को मिला है, ऐसा लग रहा है कि आने वाले नंबर्स में कैटरिंग बिजनेस वापस जिस तरीके से IRCTC में सबसे ज़्यादा कमाई कैटरिंग बिजनेस ही करता था, वो वहाँ पे वापस अपने पोजीशन को क्या कर सकता है, रिटेन मतलब भी यहाँ पे कर सकता है। अभी की बात करें तो आप देख सकते हैं 686 पे फिलहाल ये स्टॉक देखने को मिल रहा है। नंबर्स की अगर मैं बात करूँ तो बाजार को इतने कुछ, अ, खास नंबर्स लगे नहीं, राइट, ऐसी कोई ज़बरदस्त तेजी नहीं है। पर्सनली मैं थोड़ा एक्सपेक्ट कर रहा था कि पॉजिटिविटी दिखनी चाहिए, बट ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला। ठीक है, सो अभी आ जाते हैं दोस्तों, जैसे मैंने आप लोगों को कहा कि यहाँ पे पांच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहे हैं। एक एक करके हम लोग ईजिली इसको यहाँ पे सॉर्ट आउट कर लेते हैं। सो दोस्तों पॉइंट नंबर वन, जैसे मैंने कहा कि जो भी मैनेजमेंट ने जो बातें बोली है वही मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। एंड IRCTC में अलग-अलग बिजनेसेस है, तो सबसे पहले कॉमन बिजनेस के साथ ही स्टार्ट करेंगे। कौन सा, उनका रेलवे का बिजनेस, मतलब टिकटिंग की अगर हम लोग बात करें, इंटरनेट टिकटिंग का बिजनेस। सो इंटरनेट टिकटिंग का बिजनेस कैसा चल रहा है इससे रिलेटेड बात करेंगे। इसके बाद पॉइंट नंबर टू, ठीक है, पहले इंटरनेट बिजनेस की ही बात कर लेते हैं। सो यहाँ पे IRCTC के मैनेजमेंट ने भी ये बात बोली है, एक्सेप्ट भी की है कि यस वो भी थोड़े से डिसअपॉइंटेड है क्योंकि इंटरनेट टिकटिंग का बिजनेस फ्लैट भी रहता तो भी चल जाता, बट हम लोग को थोड़ा बहुत गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। सो डेफिनेटली वहाँ पे इंप्रूवमेंट की जरूरत है। Year on year basis it's fine, but quarterly अगर हम लोग बात करें तो थोड़ा बहुत गिरावट देखने को यहाँ पे मिली है। बट उन्होंने ये भी कहा है कि आने वाले समय में ये सारी चीज़ें हम लोग को सॉर्ट आउट होते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है, क्योंकि अभी भी अगर हम लोग बात करें कुछ एक दो पॉइंट्स हम लोग को बीच में देखने को यहाँ पे मिले थे, प्लस जो भी रेलवेज कैंसिल होते हैं ऑब्वियसली उसके रिफंड्स भी यहाँ पे करने पड़ते हैं, तो वो सारी चीज़ें हम लोग को देखने को मिली थी। तो उसका एग्रीगेटली जो परफॉर्मेंस देखने को मिला है इंटरनेट टिकटिंग बिजनेस का, खराब नहीं है, वाहियात नंबर्स नहीं है, बट येस एटलीस्ट हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि अगर 10 है लास्ट टाइम तो इस वक्त 11 तो होना चाहिए। सो इस वक्त हम लोगों को थोड़ा सा इंटरनेट टिकटिंग बिजनेसेस से डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिली, शायद से वही एक रीज़न हो सकता है कि IRCTC के इतने बाकी के ओवरऑल नंबर अच्छे आने के बावजूद भी मार्केट ने उसको वेलकम नहीं किया है। देन उन्होंने यहाँ पे पॉइंट नंबर 2 जो कि इसी से रिलेटेड है, जुड़ा हुआ पॉइंट है, वो भी उन्होंने यहाँ पे बता दिया है। एंड वो बता दिया है दोस्तों कि आने वाले क्वार्टर वन, फर्स्ट क्वार्टर के नंबर एंड क्वार्टर टू के नंबर बहुत ही शानदार हो सकते हैं। आप सभी लोगों को पता है दोस्तों कि अप्रैल, मई, जून एंड उसके बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर ये फेस्टिवल वाले सीजन्स रहते हैं। बहुत सारी चीज़ें देखने, खास करके अगर हम लोग बात करें अप्रैल, मई, जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर। अभी आप बोलोगे सर जुलाई, अगस्त, सितंबर तो ये तो बाद में आएगा ना, तो इसका इंपैक्ट अभी कैसे? तो दोस्तों यही IRCTC के मैनेजमेंट ने भी यहाँ पे बताया है कि यहाँ पे क्या चल रहा है दोस्तों कि फेस्टिवल रहेंगे, जैसे मैंने आप लोगों को बताया जुलाई, अगस्त, सितंबर, बट जो उसकी बुकिंग रहती है दोस्तों वो हम लोग को एडवांस बुकिंग देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड ऑनलाइन होने के कारण सब कुछ चीज़ें फास्ट चल रही है। एंड खुद IRCTC के मैनेजमेंट ने बोला कि 120 दिन के एडवांस बुकिंग चल रही है। इतना मतलब जो भी इंपैक्ट आप अगर देखोगे तो ये सारा इंपैक्ट आपको कहाँ पे देखने को मिलेगा? येस, क्वार्टर वन के रिजल्ट में देखने को मिलेगा। बुकिंग है क्वार्टर टू के हिसाब से, मतलब जो आने वाले जो ट्रेन रहेंगी जुलाई की या फिर उसके आगे अगस्त की अगर हम लोग बात करें, बट बुकिंग अभी से यहाँ पे चल रही है। सो रेवेन्यू तो अभी हम लोग को क्यू वन में ही यहाँ पे दिखाना पड़ेगा, क्योंकि अकाउंटिंग की भी अगर हम लोग बात करें एक्रूअल या फिर रिसीव एसेट के ऊपर हम लोग यहाँ पे अकाउंटिंग करते हैं। सो इसीलिए क्वार्टर वन के नंबर IRCTC पर्सनली एक्सपेक्ट कर रहा है कि जहाँ पे डैमेज लगा था, कहाँ पे डैमेज, इंटरनेट टिकटिंग का जो थोड़ा सा डाउन हुआ था वो यहाँ पे डैमेज हील भी हो सकता है। सो ज़रूर ये एक वैलिड पॉइंट मुझे भी लगा है। अभी ये हकीकत में होता है नहीं होता है ये तो क्वार्टर वन के नंबर्स में ही हम लोग को पता है यहाँ पे चल जाएगा। वैसे क्वार्टर वन के नंबर कब रहेंगे? अप्रैल, मई, जून। अभी जून खत्म हो जाएगा, उसके बाद जुलाई में हम लोग को देखने को मिल सकते हैं। सो ये एक बहुत ही वैलिड पॉइंट उन्होंने यहाँ पे रखा है कि क्यू वन में बहुत ज़बरदस्त डिमांड देखने को यहाँ पे मिलता है एंड उसी के तरीके से IRCTC आगे ग्रो होते हुए देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे पॉइंट नंबर थ्री के बारे में, उन्हीं का एक बिजनेस है जो कि खुद IRCTC भी चौंक गया है। किससे related? Yes, catering business, food से रिलेटेड। पहले वो पैक फूड देते थे, पहले तो सब कुछ ही बंद था just because of Covid. Then pack food की शुरुआत उन्होंने यहाँ पे की थी, वहाँ पे भी इतना ज़्यादा डिमांड नहीं था, बट अभी सब कुछ हट चुका है, रेलवेज वापस स्टार्ट हो चुके हैं, डिमांड बढ़ रहा है एंड लोग यहाँ पे जैसे पहले कैटरिंग, अभी मुझे ज़्यादा बोलने की ज़रूरत नहीं, आप खुद कंपनी के कैटरिंग सर्विसेज का जो सेगमेंट वाइज रेवेन्यू है वही सब कुछ बोल चुका है।
बहुत ही मतलब ज़बरदस्त ग्रोथ हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड ये अभी की हालत है। सो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि टिकटिंग टिकटिंग का रेवेन्यू कम हुआ है। सो कम बुकिंग देखने को मिली, हम लोग ऐसा भी यहाँ पे बोल सकते हैं एक्सपेक्टेशन के हिसाब से, तो भी कैटरिंग में इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस, अगर यहाँ पे इंटरनेट टिकटिंग ज़बरदस्त यहाँ पे होने लग गई तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि कितना ज़्यादा कैटरिंग का बिजनेस और भी हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को मिल सकता है। तो इसलिए उनके मैनेजमेंट ने भी कहा था कि कैटरिंग का बिजनेस वापस अपने पुराने पोजीशन पे भी वापस यहाँ पे लौट सकता है, जो कि ऑलमोस्ट 99% यहाँ पे लौट चुका है। सो कैटरिंग का बिजनेस IRCTC का बहुत अच्छा कर रहा है। एंड इसके पीछे का रीज़न एक ही है दोस्तों, ई कैटरिंग। मतलब आप सभी लोगों को पता है कि जो भी मेन्यू अवेलेबल रहता है आप लोग यहाँ पे मोबाइल फ़ोन के थ्रू आपको जो भी खाना चाहिए वो यहाँ पे अपने सीट के ऊपर मंगवा सकते हो। इतना ज़बरदस्त फैसिलिटी हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट। सो इसका फ़ायदा IRCTC ने भरपूर उठाया है एंड नंबर्स में भी हम लोग को इसका रिफ्लेक्शन साफ-साफ देखने को यहाँ पे मिल रहा है। And in fact Q one and Q two में जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि बहुत ज़्यादा रश रहेगा, तो इसके चलते ये बिजनेस और भी कई गुना ज़्यादा रेवेन्यू IRCTC को कमा कर यहाँ पे दे सकता है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे कैटरिंग बिजनेस IRCTC के लिए एक बहुत ही सॉलिड परफॉर्मेंस देने वाला यहाँ पे साबित हो चुका है। देन दोस्तों बात करेंगे पॉइंट नंबर फोर। जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि रश इतना बढ़ चुका है, एडवांस बुकिंग चल रही है 120 दिन का, सो एक्स्ट्रा स्पेशल ट्रेन्स भी यहाँ पे हम लोग को स्टार्ट होते हुए देखने को मिल चुकी है। सो स्पेशल ट्रेन जितनी चलेंगी उतना ज़्यादा IRCTC हम लोग को कमाते हुए देखने को यहाँ पे मिलने वाला है। एंड ये खास करके हम लोग को यहाँ पे ये क्यू वन क्यू टू में ही हम लोग को ज़्यादा देखने को यहाँ पे फिलहाल तो यहाँ पे मिल जाता है, खास करके क्यू, क्यू टू में देखने को मिल जाता है, बट उसकी बुकिंग क्यू वन में ही हो जाती है। तो इसलिए ये सारी चीज़ें यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि आने वाले नंबर्स IRCTC के और भी यहाँ पे बेहतर यहाँ पे कर सकता है। ये चीज़ मैं नहीं बोल रहा, मैनेजमेंट ने ये सारी चीज़ें हमारे सामने यहाँ पे रखी है। मैं सिर्फ आप लोगों को यहाँ पे आसान भाषा में थोड़ा सा इसको एक्सप्लेन करके यहाँ पे बता रहा हूँ। सो स्पेशल ट्रेन के चलते IRCTC की इंटरनेट टिकटिंग का भी बिजनेस ग्रो होगा एंड प्लस उसी के साथ साथ कैटरिंग जो ऑलरेडी अच्छा कर रहा है एंड बाकी सारे बिजनेसेस हम लोग को ग्रो होते हुए देखने को जरूर मिलेंगे। देन दोस्तों पॉइंट नंबर फाइव, टूरिज्म का बिजनेस। यस, IRCTC ने यहाँ पे बताया कि टूरिज्म का बिजनेस में भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स जरूर देखने को मिल रहा है। By air, by land, by sea, जितना कुछ हो सके कोलैबोरेशन भी उन्होंने किया है, राइट। एंड उसका अगर हम लोग ओवरऑल अगर परफॉर्मेंस देखें तो अच्छा खासा ही परफॉर्मेंस हम लोग को देखने को यहाँ पे मिल रहा है। डेफिनेटली यहाँ पे और भी हम लोग को भीड़ आते हुए देखने को यहाँ पे मिल सकती है, जो कि IRCTC एक्सपेक्ट कर रहा है कि आने वाले समय में और भी अच्छा खासा परफॉर्मेंस टूरिज्म से भी वो यहाँ पे देख सकते हैं। सो ये कुछ पॉइंट्स थे जो कि IRCTC एंड उनके मैनेजमेंट ने यहाँ पे सामने रखे हुए थे, राइट। एंड IRCTC ने एक भी बात, एक और बात बताई है, ने, रेल नीर की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, राइट, वो एक ऐसा बात है जहाँ पे थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट देखने को मिला है। वहाँ पे भी वो एक्सपेक्ट कर रहे थे कि और अच्छा परफॉर्मेंस हो और मार्जिन इंप्रूव हो जाए तो और भी आने वाले समय में नंबर्स क्या हो सकते हैं, स्ट्रॉन्ग यहाँ पे हो सकते हैं। सो ओवरऑल अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, IRCTC की मैनेजमेंट ने एक ही बात यहाँ पे बोली है कि आने वाले समय के क्वार्टर वन के नंबर्स एंड क्यू टू के नंबर बहुत ही धमाकेदार यहाँ पे रहने वाले हैं, राइट। ये तो मैनेजमेंट ने बोला है, नो डाउट। अभी ये हमारी भी उतनी जिम्मेदारी बनती है कि हम लोग स्टडी करें, मैनेजमेंट तो अपना काम करेगा ही, हमें भी अपना काम करना है। एंड अगर आप इसके ऊपर भरोसा करते हो तो आप लोग डेफिनेटली अपना कॉल यहाँ पे ले सकते हो। सो IRCTC की बात करें तो ऑब्वियसली मैं इससे पहले भी बता चुका दोस्तों कि कोई ख़राब कंपनी नहीं है। अगर ये कंपनी सरकारी कंपनी ना होते हुए अगर ये प्राइवेट कंपनी होती है दोस्तों तो ये कहाँ से कहाँ चली गई होती, राइट। ऐसी कोई बात नहीं कि सरकार के अगेंस्ट में कुछ हूँ, बट आपने देखा है कि जितने भी सरकारी कंपनीज रहते हैं उनमें डिसीजंस बहुत ही डिलेज होते हुए देखने को मिल जाते हैं, राइट। कोई एक व्यक्ति डिसीजन नहीं ले सकता, बहुत सारे कमिटीज़ बैठानी पड़ते, तब तक बहुत ज़्यादा टाइम भी चला जाता है। एंड बीच में हम लोगों ने देख भी लिया है कि कन्वीनियंस फीस से रिलेटेड कैसा ड्रामा हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था। तो इसके चलते ये एक ही पॉइंट ऐसा है दोस्तों जो कि हमेशा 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 जितने भी सरकारी कंपनीज है एंड IRCTC जैसे अच्छे कंपनीज को भी परेशान यहाँ पे करता रहेगा, वरना बैलेंस शीट इतनी स्ट्रांग है, राइट, सब कुछ यहाँ पे स्ट्रांग है, शेयर होल्डिंग पैटर्न से लेके हर एक चीज़। बट ये एक पॉइंट के चलते बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या हो जाते हैं, डिसअपॉइंट हो जाते हैं। इनफैक्ट म्यूचुअल फंड भी यहाँ पे उन्होंने भी बताया था कि हमें ये भी कंपनी अच्छी लगती है, हम लोगों ने अच्छा खासा निवेश किया था, बट बीच में जो चीज़ें हम लोग को देखने को मिली इसके चलते हम लोग भी यहाँ पे मतलब डर गए थे। मतलब उन, उनका अगर आप होल्डिंग भी देखोगे हम लोग को बहुत कुछ हद तक वो कम भी होते हुए देखने को यहाँ पे मिला था। सो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने यहाँ पे इससे पहले भी यहाँ पे देखी। ये देखिए आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त पहले हम लोग को शेयर होल्डिंग पैटर्न देखने को मिलता था, अभी थोड़ा बहुत हम लोग को यहाँ पे मतलब ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने को तो यहाँ पे मिल रहा है। पहले आप देख सकते हो बहुत ही ज़्यादा हुआ करता था एफ I S की अगर हम लोग बात करें तो एंड डी I S की भी बात करें तो। सो दोस्तों जितनी भी बातें थी वो सारी यहाँ पे मैंने कवर कर ली है। नो डाउट अभी आप लोगों की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये सारी चीज़ें आप लोगों ने स्टडी यहाँ पे ज़रूर करनी चाहिए। बट अगर देखा गया, मैंने इससे पहले भी बता चुका, कंपनी का बिजनेस फैंटेस्टिक बिजनेस है क्योंकि इसको कोई कॉम्पिटिटर मार्केट में अवेलेबल नहीं है। रिस्क की बात करें तो यहाँ पे कोई मार्केट कैपिटलाइजेशन का रिस्क नहीं है कि ये स्मॉल कैप है। ऑब्वियसली ये कंपनी बहुत ही बड़ी कंपनी है, लार्ज कैप कंपनी है, इसमें एक ही रिस्क है, यस, ये सरकारी कंपनी है। एंड सरकार क्या फैसला लेगा ये किसी को भी नहीं पता। बीच में एक और खबर भी हम लोग को देखने को मिली थी, कौन सी? यस, यहाँ पे ओ एफ एस भी आ सकता है। अभी ये सच है झूठ है किसी को भी नहीं पता, बट ऐसे खबरों के चलते ऐसे स्टॉक्स में हम लोग को फिर तेज़ी देखने को भी नहीं मिलती है। सो मैं इसका पुराना शेयर होल्डर हूँ, इसीलिए मैं आज भी इसमें प्रॉफिटेबल हूँ, राइट। बट जिन लोगों ने अभी अभी इन्वेस्ट किया है उन्होंने ये सारे पॉइंट्स को ज़रूर यहाँ पे स्टडी करने चाहिए। सो आशा करता हूँ जितनी भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने आप लोगों के सामने यहाँ पे रख दी है, तो आप लोगों को और भी फर्दर स्टडी करने के लिए आसानी हो सकती है। सो वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।